Hello guys welcome back to my vlog. तो आज हम लगा रहे हैं पौधे और गड्ढे हम कर चुके हैं, बस पौधे लगाने के लिए बचे हुए बट जो पौधे हैं वो थोड़े बहुत इन्फेक्टेड है रूट रॉट से, हल्के से मतलब ज़्यादा नहीं। पौधे दिखाते हैं आपको। हाँ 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 हाँ। तो ये है हमारे पौधे। हाँ जी, कर लो गड्ढे में करेंगे पहले।
हाँ।
तो दोस्तों ये है हमारे पौधे जो हमने लगाने हैं। ये ट्वेंटी एट पौधे हैं आपके और इसमें शायद जेड वन है या सा, साथ में किंग रॉट भी है थोड़ा सा। तो इसमें हमें दवाई डालनी पड़ेगी गड्ढों में भी और इन पौधों की जड़ों में भी, ताकि ये अच्छे से उग पाए और रूट रॉट इसमें ना इफ़ेक्ट करे, ठीक है। तो यहाँ पे मम्मा जी मिक्स कर रहे हैं दवाई। हाँ जी, क्या लगता है आपको उगे पौधे?
हाँ जी। हाँ जी।
हर साल लगता है बोलो ऐसे ही हमें।
हर साल दवाई डालने पता नहीं क्या जड़ सड़ अब कहेंगे गड्ढे में पौधे में स्प्रे इसको मिलाती मिला दी दवाई आपने?
हाँ हाँ। नहीं नहीं मिलाई नहीं, ये दोस्तों मिलाई जा रही है, देखिए आप ऐसे करके मिलाते हैं दवाई पिट्ठू मशीन में। और ये है हमारे पास मेडिसिन जिसका नाम है ऑर्सिल नैनो प्लस। ये आपकी हर चीज़ के लिए, जैसे आपके पास इफ़ेक्टिव अगेंस्ट नेमीटोड होते हैं, वायरसेस होते हैं, वेट्स होती है, फंगस हो गया, बैक्टीरिया हो गया और ब्लाइट हो गया, ठीक है। तो हाँ ट्राई करते हैं ज़रा क्या रिजल्ट निकलता है इसका। तो पिछले साल भी हमने बहुत से पौधे उगाए थे यहाँ पे, बट अब तो साफ़ ही दिख रहा है, देखो परे ही दिख रहे हैं बस बड़े बड़े पौधे, और ये भी नहीं उगे। पर की साल की पिछले साल में?
पता पिछले साल से पिछले साल गई थी इसमें वो रूस्टॉक की पावड़ी।
अच्छा।
इस साल की थी कल में ग्रोथ ही नहीं मारी वो नीचे से रूट रॉट लग गया उसमें पता नहीं अब इस साल नए पौधे तैयार किए इसमें भी लगा रूट रॉट इसमें तो दवाई डालेंगे जड़ों में फिर गड्ढे में डालेंगे दवाई।
ठीक है। तो तो दोस्तों ये है हमारा मतलब कि आज का काम, और गड्ढे तो मैंने पहले ही कर दिए है, दो दिन गड्ढों में ही मराए हैं, तो बस आज शुरू करते पौधे लगाने जल्दी जल्दी, क्योंकि दो घंटे के अंदर ही अप्लाई होनी चाहिए।
ठीक है।
अगर इफ़ेक्टिव इफ़ेक्ट देखना है आपने अच्छे से इसका, तो दो घंटे के अंदर आपको अप्लाई करनी है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। तो दोस्तों ये हो रही है और असिल, और असिल ही उसका नाम शायद, उसकी स्प्रे की जा रही है यहाँ पे ताकि आपका रूट रॉट ना फैले इसमें ज़्यादा। और यहाँ देखिए इसमें मैंने पेस्ट लगाया था ट्राइसील नाम का, ताकि ये जो इसका डैमेज हिस्सा है वो भर जाए जल्दी से। माता जी लगे काम पे,
हाँ जी। हाँ चले अब गड्ढे में करते अब होगी ना।
चलो जल्दी जल्दी करते हैं ना।
ओके।
तो दोस्तों इसके गड्ढों में भी करनी है आपको स्प्रे, ताकि वहाँ पे भी थोड़ा बहुत मतलब कि अगर है वायरस तो नहीं फैले। तो बस लगते हैं अब काम पे। बेलचा यहाँ पे है, झब्बल वहाँ पे है और कस्सी यहाँ पे है।
डालो यहाँ यहाँ देखो यहाँ करो।
हाँ बस यहाँ पे भी डाल लो थोड़ा, ऐसे करके डालना है दोस्तों बस।
ऐसे? दूसरे में भी डालो? दूसरे पौधे में भी।
रुको पहले इसमें लगाते हैं ना एक।
इतना ठीक है बस हो गया?
हाँ बस पानी दे रहे हैं दीदी हमारे को, हमारे प्यारे दीदी लवली दीदी।
तो पानी के के मा हो गई हो गई।
हो गया?
पानी नहीं दी है।
ठीक है लवली दी, धन्यवाद आपका,
बाय।
बाय।
अरे यार मैं अरे चाची ये बड़ी नहीं चाची जी।
चिशोरा पानी।
क्या है?
ए ऐसे
ए ए।
तो दोस्तों जैसे ही हमने लवली दी से पानी पिया उसके बाद हम सीधा लग गए अपने खेत के काम में। तो जैसा कि आपको पता है हम पौधे लगा रहे थे, हमने सब इन्फेक्टेड पौधों में भी स्प्रे कर दी थी और साथ साथ हम गड्ढों में भी स्प्रे कर रहे थे। तो जैसे मतलब कि एक पौधा लगा रहे थे तो उसके गड्ढे में एक बार स्प्रे कर रहे थे एंड उसके बाद जो हमारा पौधा था उसको प्लांट कर रहे थे। तो मम्मा ने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की इस चीज़ में और मतलब मैंने भी कोशिश की कि हम जल्दी जल्दी कर पाए क्योंकि हमारा जो टाइम था वो बहुत लिमिटेड था। उसके बाद हमने गाय भी अंदर लगानी थी। और यहाँ पे लहसुन का भी दोस्तों खेत अगर आपको दिख रहा हो तो बहुत बड़ा लहसुन का खेत था। तो हम कोशिश कर रहे थे कि कम से कम लहसुन आपकी डैमेज हो, ऐसा ना हो कि सारी लहसुन ही मतलब जिसकी मेहनत है ये, क्योंकि कोई नेपाली थे उन्होंने यहाँ पे लहसुन उगाई हुई थी, वो डैमेज ना हो, इसलिए हमने कोशिश की कि कम से कम लहसुन आपकी आ, वो हो, क्या बोलते हैं, इम्पैक्ट। तो इसी के साथ हमारा ख़त्म हो गया था सब कुछ और एट द एंड बस दो गड्ढे बच गए थे। और ये मैं लहसुन दबा रहा था थोड़ी बहुत जो मतलब कि मुझे दिख रही थी हरे भरे। और बस फिर हम और स्प्रे करने लग गए और गड्ढों को भरने लग गए ताकि मतलब कि इन्फेक्शन ना फैले आपका हरे भरे। बोलती तो कंपनी यही है इस दवाई के बारे में, बट बाकी बाद में पता लगेगा मतलब कि इसका एंड रिज़ल्ट कैसा रहता है। तो हाँ, मैं कैंची भी लाया था दोस्तों ताकि मतलब कि अगर कुछ कटिंग वटिंग रह गई हो इसकी छांट वांट वो कर दूँ मैं अच्छे से। एंड हाँ, सब कुछ अच्छे से हो गया था और फाइनली हमने लास्ट गड्ढा भी भर दिया। तो दोस्तों इसी के साथ आप देख सकते हैं हमारे जो मैक्सिमम पौधे हैं वो लग गए हैं। ज़रूर इतने अच्छे से आपको दिख नहीं रहे होंगे, बट जो भी ये डंडे खड़े खड़े लग रहे हैं आपको, ये सारे ही पौधे हैं और बड़ी मुश्किल से लग गए हैं ये। अब मम्मा पता क्या कर रहे हैं, जो मतलब जिन लहसुन है ना यहाँ पे उगाई भी, उनकी लहसुन को दोबारा से लगा रहे हैं क्योंकि आधी लहसुन पट गई थी गड्ढे लगाते लगाते। तो माता जी क्यों है आप इतने अच्छे,
जी। क्या?
क्यों है आप इतने अच्छे? मैं कहा
अच्छी कहाँ से यार हम
सबकी मेहनत का बोलो हैं,
बेचारे दूसरे की मेहनत उन व्यापारी की भी ना। अब ऊपर लगाते अब क्या करें पौधे तो हमने लगाने थे ना। परी पट्टी लहसुन भी लगा लेती।
पर वेस्ट भी नहीं होना चाहिए काम।
दूसरे का नहीं मेहनत उसने भी करी। लगा लेती हूँ इसको ऊपर है ना।
बस बस मम्मा ठीक है।
ओके जाओ।
तो दोस्तों इसी के साथ आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे ख़त्म। और अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ये मुझे इसलिए बोलना पड़ता है क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोगों को याद नहीं रहता है, तो हाँ अगर आप नए हैं तो प्लीज़ कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए आप भी बताइए अपना एक्सपीरियंस कमेंट में कि आपके भी क्या चल रहा है आजकल हिमाचल में या जहाँ से भी आप हैं।
नमस्ते।
तो बाय बाय।